हेलो बच्चो वेलकम टो लोफ यू और माई यूट्यूब चैनल शाइन टीटोरियल मैसल बिंदू तो गाइज आज जो है हम क्या करने जा रहे हैं हम एनिमल किंडम की जो हमाई पास लास्ट क्लास है इसे हम विसकस करने जा रहे हैं आज के टॉपिक में बहुत एक्साइट हुँ मैं आज क्योंकि आज जो है वो हमारा एनिमल किंडम जो है वो फिनिश हो जाएगा या इनिमल किंडम चैप्टर जो है वो इस क्लास मैमिलिया के साथ हम कंप्लीट कर लेंगे तो चलिए क्लास that is class Maimililya तो जो मैमिलिया तो पर आप्टर यह सारे के अगहरे हम स्ट करने जा रहे हैं तो क्लास मैमिलिया उनिक फीचर होता है कि जब यहाँ पे बच्चों को जनम दिया जाता है तो जो मा होती है वो बच्चों को memory glands के थुरू जो है वो नरिश्मेंट प्रवाइड करवाती है यानि कि memory glands जो है इस class के अंदर ये क्या है एक unique feature है उनकी एक विशेष्टा है कि उनके अंदर ही memory glands जो है पाए जाते है memory glands में क्या होता है milk की production होती है दूद की production होती है जिससे की young ones को यानि जो छो चोटे बच्चे है उनको नरिश्मेंट प्रवाइड करवाई जाती है तो चलिए start करते हैं आज का topic that is class mammalia तो इसमें first general characteristics पे आते हैं तो सबसे पहले यही discuss करेंगे कि इसका नाम mammalia क्यों पड़ा के अंदर milk producing glands present होते हैं गरंतियां होती है जिससे दूद की production होती है दूद बनता है उनके अंदर जिने हम memory glands कहते हैं जिससे की जो young ones है यानि छोटे बच्चे हैं उनको नरिश्मेंट प्रवाइडर परवाई जाती है यानि उनका पालन portion जो starting के जो उनका time होता है उसमें उ next character है वो है habitat कहां रहते हैं कोस्मो पॉलिटेंट है वच्चो हर कहीं रहते हैं अगर आप बरफिले इलाकों में चले जाओ डैजर्ट के अंदर चले जाओ पानी के अंदर चले जाओ हवा में चले जाओ mammals हर कहीं present है तो कौन-कौन से mammal कहां present है चले देखते हैं polar ice caps यानि की बरफिले इलाकों के अंदर जो है वो penguins है और polar bears है सफेद भालू जो सफेद बरफ की तरह ही दिखता है उसे चुपने में महां पे असानी होती है इनके सफेद भालू के अंदर जो है वो two types of fur होता है एक अंदर जो है एक coating होती है फरकी जिसके द्वारा वो अपने body temperature को regulate कर सकता है यानि हम जो है mammals जो है वो कैसे हैं वो है अपने body temperature को regulate करके रख सकते हैं यानि की परियावरण के हिसाब से हम अपने body temperature को ठाल सकते हैं कोई हमें जो है इसमें परिशानी नहीं होगी तस हमारा metabolic rate जो है वो ताड़ा थोड़ा बढ़ जाएगा क्योंकि हमने देखा था कि हमारे पास जब mcbs क्लास हमने डिस्कस करी थी तो वो हाइबरनेशन में चले जाते हैं activation शो करते हैं ठीक है हाइबरनेशन यानि कि शीतनिंद्रा जिसे कहते हैं वो सो जाते हैं अपनी metabolic activities को slow down कर ले हैं ताकि उनके अंदर जादा energy की जरूरत वहां पर नहीं पड़ती है क्योंकि वो सो रहे है क्यों चाहिए उन्हें energy ठीक है लेकिन हम जो है हल समय जागे रहते हैं ऐसा तो नहीं कि हम शीतनिंद्रा में चले जाते हैं सर्दियों में चुटियां हो जाते हैं और सो जाते है एक जगा जाके नहीं हम 12 महीं में जो है सिर्फ रात कोई सोते हैं बाकि हमने जाग नहीं जागना होता है that's why हम mammals जो है Osmo regulation करते हैं अपने बोड़ी temperature को maintain करके रहते हैं क्योंकि हम warm-blooded animals हैं ठीक हैं तो desert के अंदर kangaroo rat, रे तीले, रेगिस्थान के अंदर, चिल चलाती, पैमल हो गया, कई हफतों तक बीना पानी के वो रह सकता है, कंगारू rats है, mountains के उपर, यानि हिमालन रीजन में अगर आप जाएंगे वच्चो, तो वहां पर क्या होता है, कि जैसे हमारे हाँ गाय, भैस, बक्री पाली जाती है, वहां पर याक पाला जाता है, उसका दूद भी लिया जाता है, बोजाड होने के लिए भी याक का इस्तेमाल जो है, वह किया जाता है, forest की अगर बात करें, उसमें एप हैं, गोरिला हो गया, मंकी हो गया, सेंपिंजी हो गया, तो ये कहां रहते हैं, पेली forest के अंदर रहते हैं, और उन forest में जो trees होते हैं, उनको पर climbing और में दूदु पुर बिसक्राइज वाले सबस्किंद बासे के लिए पनी को हमास मटनेट परGroup हुआयदा के लिए उनको जिसे हुआ यूआ जब और से खुछ देखा होगा कि उन काली काली गुफाओं के अंदर से जो है वह बैट निकलके आती है और वो क्या करती है फ्लाइ करती है कि मतलब कि यह adapted है for flying mammals some are adapting to fly that are bats live in water, whales जो है पानी के अंदर रहती है सांच लेने के लिए बाहर आती है इनके अंदर भी हमारी तरह respiration होती ही किस तरह की pulmonary respiration क्योंकि इनके अंदर lungs present होते हैं next आ जाते है next character के उपर that is appendages appendages मतलब कि इनके पास भी four limbs होते है यानि two pairs of limbs, hand limbs, four limbs present होते है और कैसे होते हैं इनके limbs फिर टा pentadectile, pentadectile का मतलब क्या है five digits जो है वो present रहेंगी links के उपर ठीक है जो कि adapted है for walking अब देखिए हमारी चाहे hands हो, चाहे toys हो उसके उपर जो है four digits जो present होती है walking में, running में, climbing में, burrowing यानि की जिसे sloth के आपने बड़े-बड़े नाकुन देखे थे उन नाकुनों से जो नेवले होते हैं और sloths, मतलब कुछ animals हैं जो burrow बनाके रहते हैं यानि धर्ती के अंदर वो क्या करेंगे जिसे rats हैं तो वो वहाँ पर अपना घर बना लेंगे swimming में, flying में वो उनको help करती हैं तो यह जो picture आप देख रहे हैं इसमें देखिए one, two, three, four, five जो है fingers जिसकी present है पेंटा-डेक्टाइल है, fingers नहीं बोलेंगा, digits बोलेंगे से digits के उपर देखो हमारे चोटी-चोटी-चोटी nails हैं इनके बड़े-बड़े nails होते हैं जिनने हम claws कहते हैं और कुछ animals हैसे हैं जिनमें nails बगारा नहीं होती हैं कि अंदर क्या present होता है विच्छो? hoops present होते हैं जिसे कि हम khur कहते हैं गाए का हो गया फिर cow का, buffalo का, horse का उनके अंदर खुर present होते हैं विच्छो नेक्स्ट ये जो डाइग्राम आप देखिए इसे आप जो है असानी से इन चीजों को समसत देहें Humerus bone है, radius bone है, alna है, carpels है, metacarpels है, phalanges है, तो इसमें हमारे पास digits 1, 2, 3, 4, 5, cat के अंदर भी digits है, whale के अंदर भी ये digits present है, और bat के अंदर भी है, जो इसको flying में help करेंगी, इस तरह से appendages जो है in animals के अंदर present होती है, नेक्स आजाते हैं बच्चों हम skin के उपर, तो जो skin होती है mammalians की, उसके उपर जो है hairs present होती है, the skin of the mammal is unique possessing hairs, apes में देख लिजी है, monkeys में देखी है, जो हमारे ancestor है, हमारी body के उपर भी छोटे-छोटे hairs जो है, वो present होती है, जैसे भलू है, शेड है, चीता है, लाइन है, ठीक है, तो ये सारे जो है, बच्चे उनके उपर जो है, वो hairs present होते ही होते हैं, exceptional cases पर कहीं है, यानि कि जो aquatic mammals होते हैं, उसमें hairs बहुत ही कम या ना के बराबर होते हैं, whales के उपर hairs present नहीं होती है, किनोफ mammals जो है, यूनीक है, possessing hairs, देखे, डाइग्राम, इसके छोटे-छोटे hairs, जो है, वो present है, और skin के उपर, और क्या present होता है, इसमें gland यानि गरंथियां present होती हैं, जिसमें से secretions निकलती हैं, तो हमारे पास two glands हैं, जो मैं million body है, उसके उपर, है, दूसरा है sweet, यानि कि हम, जो है, हमें अपना body temperature जो है, वो regulate करके रखना है, according to the environment, यानि परिया वरंट के हिसाब से, हमें अपनी जो शरीर का तापमान है, उसे बनाई रखना है, तो हमारे शरीर से पसीनना निकलता है, तो sweet glands present होते हैं, जिने sudory ferrous glands, जो है, वो कहा जाता है, तो दो गरात के glands, जो है, गरंथी हैं, बच्चे, हमारे शरीर के अंदर होती है, wild gland and sweet gland, यानि की तेल भी निकलता है, और पसीनना भी निकलता है, ओके, next character पे आ जाते हैं, जो है endoskeleton, अब, bones present होती है, क्या होती है, bones present होती है, हड्डिया मुझूद है हमारे अंदर, हमारा जो skeleton है, जो आप diagram देख रहे हैं, ये एक मानब भूत है, और साथ में मानब का उता है, तो ये dog और जो man है, ये दोनों ही कैसे हैं, बच्चों, इनका skeleton यहाँ पर show किया गया है, तो endoskeleton कैसा है, boni है, bone present है, skull जो है, dicondylic होता है, यानि कि, दो हिस्तों में divided होता है, हमारा skull, और neck जो होता है, इसके पास several cranial vertebrae, जो है, यहाँ पर present रहते हैं, ठीके साथ cranial, जो cervical vertebrae, जो इसके आपने cervical की problem होगी है, ठीके, तो seven cervical vertebrae यहाँ पर जो है, वो present रहते हैं, next character पर आ जाते हैं, that is, siloom, तो हमने जब पढ़ा था ना, वच्चे कि siloomic cavity जो है, वो present रहती है, mesoderm और ectoderm और endoderm के वीच में, ठीके, तो वही cavity जो है, जब सांच लेते हैं लंग्स का, तो वो बताते हैं diagram यहाँ पर, तो इस तरह से जो है, वो diagram जो है diaphragm की, यह mammalian fracture है, mammals के अंदर ही यह present होता है diaphragm, ठीक है, abdominal cavity और thoracic cavity को, जो lungs हैं, उनको अलग करती है, ठीक है, next है हमारे पास mouth, mouth यानि हमारा मूँ में हमारे पास two movable lips present है, और हमारे पास teeth present है, teeth जो है बच्चो, mammals के अंदर बहुत, अलग-अलग तरह के होते हैं, that's why इनको hetero, डॉंट यानि डिफरेंट टाइप, इंसीजर भी है, कनाइन भी है, molar भी है, और pre-molar भी है, सीकोडेंट, यानि jar socket के अंदर teeth जो है embedded है, अलग-अलग से धसे हुए हैं ये, हम ऐसे नहीं, अमार भाई देखो, ये मेरा tint है, ऐसे नहीं हम कर सकते, ये अंदर embedded है, धसे हुए है, jar bone के अंदर, जबड़े की ये जो वोन है, उसके अंदर ये धसे हुए होते हैं, डाइ-फो-डेंट, अब देखों, हमारी जिंदगी के अंदर, यानि हम mammals हैं, दो तरह के जो हैं, वो teeth आते हैं, हमारे पूरे lifetime में, जीवन काल में, दो तरह के teeth आएंगे, उसमें हमारे पास क्या होते हैं, जब हम छोटे बच्चे होते हैं, उसके बाद जो हमारे teeth आते हैं, हम milk, doodh के दात कहते हैं, milk teeth कहते हैं, जब वो milk के teeth टूट जाते हैं, after that, जो teeth आते हैं, वो permanent teeth चहलाते हैं, क्योंकि जब तक हम बुद्धे नहीं हो जाते तब तक वो दाथ हमारा साथ देते हैं अगर हम उनकी अच्छी तरह से केर करें नहीं तो वो तूट जाएंगे जवानी के अंदर ठीक है तो दो तरह के टीथ होते हैं बच्छों बच्पन में आते हैं दूद के दान और आफ्ट गट ओपन होता है एनस में तो इसमें हमारे पास माउथ था बकल गाविटी है और इसो फैगस है प्रोप गिजार लाइक स्ट्ट्र हमारे अंदर नहीं होती है ठीक है क्योंकि हमारे टीथ है और टंग है जो फूड की मैस्टिकेशन में वो हेल्प कर लेंगे उसके बाद हम हमारे पास टमक आएगा स्माल इंटेस्टैन है लाज इंटेस्टैन है रेक्टम है एनस यह सब हमारे पास जो है वह प्रेज़न होता है और गट ओपन करता है थ्रूद अनस ओके यह क्लेर हो गया यहां से उसके बाद आते हैं next that that ismlaziBearatione हमारे व्लां की होते हैं quietly प्रिंपडे अच्छा तरह से तयार हो चुकी है ओ जो磨द बरेशन उंगी यानी कि जो हम consol बदू के द्वारा श्व declare करें मारे अंदान Community ने क्यों कि इसके अंदर जो है ठीक है नेक्स है sound producing organs जो है वो लेरिंग्स होते है इसमें words के अंदर ठीक है वो गाना गाते थे singing के लिए ऐसे लगा देना हम language यानि language यूज करते हैं तो L से larynx हमारे अंदर sound producing organs जो है वो present होता है और 4 cartilles के द्वारा उसको spotted किया जाता है अब देखिए जब हम खाना खाते हैं खाते खाते के वार क्या होते है खाना जो है हमारी wind pipe shore से नली में चला जाता है ठीक है फिर हमें बहुत ऐच खांस ही आती है तो उससे पचने के लिए हमारे पास क्या होता है हमारे जो ग्लोटिस होती है उसके उपन एक धकन नुमा ऐसे structure होती है जिसे एपी ग्लोटिस कहते है जब हम खाना खा रहे होते है तो वह structure बंद जाती ताकि खाना जो है वह उसमें ना चला जाए तो ग्लोटिस यहीं मैमिलियन का ही character है नेक्स बात कर लेते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम की तो कंप्लीट सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वह हमारे अंदर प्रेजेंट है फोर चेंबर हर्ट होगा चार चेंबर है हर्ट के oxygenated दी oxygenated blood हमारा mix नहीं होता है दो औरिकल होगे दो वेंट्रिकल होंगे आर्बसीज जो होती है हमारी वो बायकनकेव होती थिक्याद डी नुपलियटिड होती है कैमल और जो हमारा लहमा है उसको चोड़के हमारे पास जो आर्बसीज़ है बाकि सभी के अंदर बायकनकेव औ नर्थ प्रेजंट होती है, सिर्फ और सिर्फ जो होते हैं उनके ब्रेम के अंदर ही पाया जाता है, जिससे हमारा दिमाग जो है बहुत बहुत जीज है, ठीक है, यह कॉर्पस कैलोसम, जो है केवल और केमल, यूमन जो होंगे, सोरी human नहीं जो mammals होंगे उनके brain के अंदर ही ये पाया जाता है next आ जाते हैं कि जो हमारे पास internal air है ठीक है internal air के अंदर कोकीला होगा जो hearing apparatus जिसे कहते हैं जिसे organ of coat eye ये question बनता है organ of coat eye जो है वो कहां present होता है तो जो mammal सा जो air होता है internal air है उसके अंदर ये present रहता है अब एक बाद आपने सुनी होगी कि हमारे श्रीर की सबसे चोटी हड़ी कौन सी है तो वो कौन सी होती है step is होती है तो जो middle air होता है हमारा inner है middle है और external air है ठीक है ये क्या करता है अब आज को यहां वहां सभी जगह से कठ्था करके हमारे air के अंदर भेज देता है तो ये भी mammals के अंदर ही present होता है next बात कर लेते हैं excretory system की excretory system में यानि की जो mammals होते है और इसे यूरियो टैलिक आनिमल्स जो कहते हैं और इसे यूरियो टैलिक आनिमल्स जो कहते हैं homeothermal यानि की अपने body temperature को regulate करके रख लेते हैं warm blooded है और high metabolic rate है क्योंकि हम चीत निंदरा में नहीं जाते हैं तो metabolic rate जो है हम अपना low नहीं करते हैं वो high ही रहेगा next आ जाता है reproduction तो दो तरह के sexies होते हैं male भी है female भी है यानि sexual dimorphism ये show करेंगे unisexual organisms है male के पास copulatory organ है जिसे की penis कहा जाता है testis जो है वो secrotal sac में present होती है क्योंकि male की जो body temperature होता है वो बहुत जदा high होता है तो जो sperm होते हैं उनकी production के लिए two degrees celsius जो temperature है वो low चाहिए that's why secrotal sac उनकी body के बाहर present होता है जिसमें testis होगी जहां पे उनकी sperm की production होती है ठीक है fertilization कैसी रहेगी internal रहेगी बच्चों क्योंकि मा जो है वो gestation parent के दोरांस जो है अपने बच्चों को हमारे पास यह bb paris organisms होंगे bb paris का मतलब है जो बच्चों को जनम देते हैं ओभी paris होते हैं जो अंडे देते हैं ठीक है लेकिन इसमें भी exceptional case है protothereans जो egg-link mammals होते हैं एग-link mammals जो कि क्या करेंगे वो mammals जो कि अंडे देते हैं ओके next आ जाता है हमारे पास embryo embryo जो होता है mammals का वह एम्मिनोइटिक fluid के अंदर होता है यह जो एम्मिनोइटिक fluid होता है surrounded by amnion है तो एम्मिनोइटिक fluid जो है यह जो है वह प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है बच्चे को in the uterus during the gestation period high degree of parental care होती है हम जब पैदा हुए थे कब तक हमारे माब अपने हमारी जो ऐसे वाती है ठीक है वैसे ही जो बिल्लियां है ठीक है cats है फिर dogs है तो यह क्या करते हैं बच्चे यह कुछ time तक अपने बच्चों को milk से feed करवाते हैं ठीक है mostly जो mammals होते हैं वो अपने बच्चों को care provide करवाते हैं जब तक वो बड़े ना हो जाए या जब तक वो self dependent नो हो जाए तब तक उनको जो है वो care provider करवाई जाती है mammals के अंदर ओके नेक्स आजाता है कि mammalia जो है वो further groups में divided है इसमें हमारे पास आते है pro therians pro मतलब पिछले ठीक है तो पहले जो थे यानि mammals से पहले कौन से थे बच्चो एब से वो अंडे देते थे तो जो प्रो therians है एग लेंग मैमल उसके अंदर आएंगे ठीक है अपने सुना होगा वो जो duck shaped उसका जो mouth होता है अंडे देते हैं वो ठीक है metatherians, metatherians वो होते हैं जो beach वाले होते हैं उसमें क्या आता है वो बच्चो को ही जनम दे रहे हैं लेकिन वो क्या आता है उनके बच्चे जो इतने ज़्यादा डिवल्प नहीं होते है जब वो उनका बर्थ होता है जिसे कंगारों की अगर हम बात करें तो उसके बेभी नहीं मिन्यूट से बेभी होते हैं तो उनका जो pouch होता है पाउच के अंदर उसको रखते हैं और जब उसको पाउच के अंदर रखेंगे तो वहां पे उसके जो है उनको फीड करवाया जाएगा जब तक बच्चा बड़ा नहीं हो जाता तब तक वो पाउच के अंदर ही रहता है यूथेरियं यूथेरियं में हम आ जाते हैं ट्रू मैमल हैं ठीक है अब हम पूरे फुली डिवल्प मैमल बन चुके हैं जो अपने बच्चों को जो है वो बर्थ होता है उनका ठीक है जानी कि देखिए एग लेंग में एगस के अंदर डिवल्पमेंट हो रही थी पाउच जो है तो यहां पर हमारी जो क्लास मैमिलिया है यह फिनिश होती है इसके साथ ही हमारा एनिमल किंग्डम चैप्टर भी फिनिश होता है नेक्स जो है हम प्लांट फिजियोलोजी स्टार्ट करेंगे अपने नेक्स वीडियो के अंदर तो तब तक के लिए गुडबाई थैंक यू